हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मुंबई स्पेशल हरी चटनी की रेसिपी। मुंबई स्पेशल बोले तो बिल्कुल चटपटी सी, हरी हरी और गाढ़ी गाढ़ी सी चटनी। इसे आप सैंडविच के साथ या भेल के साथ या आ, कोई भी स्ट्रीट फूड है उसके साथ आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही चटपटी एंड बहुत ही मज़ेदार हरी चटनी बनकर हमारी रेडी होगी। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मिक्सी ग्राइंडर जार में मैं ये नमकीन सेव डालूँगी, बेसन वाली सेव है ये। आप इसकी जगह वो रायते वाली बूंदी जो आती है वो भी डाल सकते हैं। इससे जो हमारी चटनी बनेगी वो बिल्कुल हरी हरी और बिल्कुल फ्लेवर्ड बनेगी। और साथ ही मैंने चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ली हैं। और अब मैंने लिया एक टेबल स्पून मैंने रोस्टेड चने लिए हैं, जिसको देसी भाषा में भुंगड़े भी बोलते हैं। अब मैंने यहाँ सफ़ेद तिल ली, लगभग एक टेबल स्पून है ये। सफ़ेद तिल की जगह आप रोस्टेड पीनट्स भी ले सकते हैं। और बिल्कुल छोटा सा मैंने प्याज लिया है। और अब लेंगे जो हरी चटनी का मेन इंग्रेडिएंट्स है धनिया। और धनिया की हम ये डंडियाँ नहीं कट करेंगे क्योंकि इसका असली टेस्ट डंडियों में ही होता है, तो डंडियाँ बिल्कुल कट मत कीजिएगा। तो मैंने खूब सारा हरा धनिया डाला है। साथ ही मैं इसमें आधा नींबू का रस डाल दूंगी, आप एक नींबू भी इसमें निचोड़ सकते हैं। अब मैंने आधा चम्मच जीरा लिया है। अब आधा चम्मच मैंने चाट मसाला लिया है, थोड़ी सी मैंने काली मिर्च ली है और थोड़ा सा बिल्कुल सेंधा नमक लिया है। और साथ ही मैंने लिया है थोड़ा सा काला नमक। काला नमक से भी चटनी का फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। एक मैंने हरी मिर्च ली है, ये बिल्कुल तीखी वाली हरी मिर्च है, तो आप अपने अकॉर्डिंग हरी मिर्च को कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक स्मूथ सा पेस्ट हम रेडी कर लेंगे। ये देखिए मैंने बिल्कुल इसका स्मूथ पेस्ट रेडी कर लिया है। कितनी हरी हरी और कितनी मज़ेदार वाली बिल्कुल गाढ़ी गाढ़ी हमारी चटनी बनकर रेडी हुई है। इसे आप सैंडविच के साथ या भेल के साथ या जो चाट पपड़ी होती है उसके साथ, किसी भी स्ट्रीट फूड के साथ खाइए, बहुत ही मज़ेदार टेस्ट ये देती है। और अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.